Hello friends, welcome to Parcham classes. मैं हूं आपका science एजुकेटर दीपक शर्मा और आज का जो सेशन है वो Railway RPF 2024 की एग्जाम से रिलेटेड है। देखिए, Railway में जो science का लेवल है, अगर हम SSC के और अदर एग्जाम्स के कंपैरिजन में देखें तो थोड़ा सा हाई होता है। यहाँ physics और केमिस्ट्री अच्छे लेवल पे पूछी जाती है, जैसे न्यूमेरिकल्स पूछे जाते हैं एसआई के पेपर में। तो Railway में जो चेंजेस हैं उनको हम लोग डिस्कस करेंगे आज के सेशन में। कौन-कौन से टॉपिक्स physics, chemistry, बायोलॉजी में Railway के अकॉर्डिंग इंपॉर्टेंट है, उन सारे चैप्टर्स को मैं लिए आपके लिए लेकर आया हूँ स्लाइड में, जहां मैं आपको डिस्कस करूंगा पूरा science का टॉपिक वाइज सिलेबस। आज एक पेपर को भी डिस्कस करने वाले हैं जो टू थाउजेंड ट्वेंटी, तो, 2019 में जो पेपर हुआ था लास्ट पेपर, उसको डिस्कस करेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। वैसे मैं आपको बता दूं, मेरे एक General Science का SSC का एक कोर्स है, वो आप जाकर परचेज कर सकते हैं। Railway का भी स्पेसिफिक कोर्स आने वाला है, वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। आप हमारा जीए का कोर्स है जिसमें physics, chemistry, biology, history, geography, polity, ये सारा आपको कवर होगा, सारा कवर मिलेगा। रिकॉर्डेड फॉर्म में आपको सारी क्लासेस मिलने वाली हैं। तो चलिए जाइए और इसको परचेज कर लीजिए, क्योंकि देखो एक कोर्स आपको जरूर ऐसा चाहिए जहां आप कंप्लीट टॉपिक वाइज चीजें कवर कर पाते हैं। क्या करना है, parcham ऐप को डाउनलोड करना है। अगर आपको कोई डाउट है तो आप हमें इन नंबर पे कॉल या मैसेज करके अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। लेकिन ये जो सिलेबस है वो हम लोग थोड़ा लास्ट में डिस्कस करेंगे। क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। जो मेटेलिक ऑक्साइड है, metallic oxide reacting with both acid and base for salt and water production is called. देखिए, जो मेटेलिक ऑक्साइड्स होते हैं वो रिएक्ट करते हैं acid as well as base to produce water and salt. तो क्या प्रोड्यूस करते हैं? वाटर एंड सॉल्ट प्रोड्यूस करते हैं, और हम इन्हीं को ही क्या बोलते हैं, एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स बोलते हैं। अब अगर मैं एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स के एग्जांपल्स की बात करूं तो A L two O three Z N O. मैं आपको एक रिएक्शन भी करके बताता हूं कि ये कैसे काम करती है रिएक्शन। देखिए A L two O three, ठीक है, साथ में आपने क्या कर लिया, साथ में आपने एक एसिड लिया, तो एच सी एल एक एसिड है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। चलिए हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ जब रिएक्ट करता है A L two O three तो कैसे क्या बनाता है, two A L C L three, ठीक है, ये बनाएगा। साथ में क्या बनाएगा, वाटर।
तो ये क्या है, ये यहाँ पर है सॉल्ट और यहाँ पर क्या है, ये आपको वाटर है। तो क्या प्रोड्यूस हुआ, सॉल्ट और वाटर प्रोड्यूस हुआ, ठीक है। एक चीज और इंफॉर्मेशन इसमें है कि जो एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स होते हैं also able to neutralise both acid and base, ठीक है। अगर आप इन ऑक्साइड्स में वाटर मिक्स कर दोगे तो क्या बन जाएगा, तो बन जाएगा एल्कलाइन सॉल्यूशन बन जाएगा। क्या बन जाएगा, एल्कलाइन सॉल्यूशन आपको बन जाएगा। Some metal oxide react with acid and acid as well as base to produce salt and water, they known as amphoteric oxides, ठीक है। Amphoteric oxide also able to neutralize both acid and base, ठीक है। एग्जांपल्स मैंने आपको बता दी ऑक्साइड्स के एल टू ओ थ्री होता है, पीबीयू होता है, जेड एन ओ होता है, ठीक है, ये सारे आपको पता लग गए। चलिए next question, which lens is used to remove near sight defects. देखिए जो नियर साइट डिफेक्ट्स है उनको कौन सा लेंस के यूज से वो रिमूव हो जाता है, है ना। कनकेव लेंस, कॉन्वेक्स लेंस, है ना, बाईफोकल लेंस, कौन सा लेंस। देखिए ये बिल्कुल बहुत इजी क्वेश्चन है, बिल्कुल बहुत इजी, आपको पता होना चाहिए कॉन्केव लेंस होता है। ऑप्शन सी क्या होता है, कॉन्केव लेंस। देखिए आपको पता है कि जो मायोपिया डिजीज बोल दो आप इसको, आप इसको नियर साइटनेस बोल दो, है ना, आप इसको नियर साइट डिफेक्ट्स बोल दो, है ना। ये अगर इसको आपको दूर करना है तो आपको किसका यूज करना पड़ेगा, तो आपको कॉन्केव लेंस का यूज करना पड़ेगा। और ध्यान रखना कनकेव लेंस कॉन्वेक्स मिरर की तरह बिहेव करता है। वो मैंने थ्योरी का टॉपिक, आप प्लेलिस्ट में जब जाएंगे तो आपको पता लग जाएगा, मैंने वहां टॉपिक वाइज physics और केमिस्ट्री कवर करवाई है, वहां आपको देखने को मिलेगा। Next, what is the formula for plaster of Paris. ये पूछा गया था, बहुत इजी था, आप सभी को बताए क्या होता है इसका प्लास्टर ऑफ पेरिस का फॉर्मूला, बताइए सभी लोगों को कमेंट करके बताना है हर चीज। सी ए कैल्शियम आता है, ध्यान रखना प्लास्टर ऑफ पेरिस में क्या आता है, कैल्शियम सल्फेट है, सी ए एस ओ फोर और वाटर के मॉलिक्यूल्स है, लेकिन इनके कितने वाटर के मॉलिक्यूल ये हमें बताना चाहिए। तो टू एच टू ओ ये क्या है, ये है प्लास्टर ऑफ पेरिस, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, बहुत इजी क्वेश्चन होगा, what is the mass of the moon. देखो अब आपको बता दूं कि हमें मून की बात हो, चाहे वो अर्थ की बात हो, चाहे वो जुपिटर की बात हो, कम से कम हमें इनके मास के बारे में इंफॉर्मेशन होना जरूरी है। ये आपको तीनों के याद करने पड़ेंगे, ठीक है। तो seven point three four seven, ध्यान रखना क्या होगा, seven three four seven into ten की पावर ट्वेंटी टू के जी।
ये तो आपका है मून का, चलो ये तो आपको याद हो गया। अब कोई पूछे आपको कि अर्थ का मास कितना होता है, तो अर्थ का मास ध्यान रखना, ये आप जरूर याद कर लिए, लिख लेना। अर्थ का पूछ सकता है, और पूछा नहीं, बहुत बार पूछा जाता है, न्यूमेरिकल्स में भी बहुत जरूरी है। 5.972। अब नंबर ऑफ 10 की कितनी पावर की बात करें, 10 की पावर है 24, 24 बिल्कुल, क्योंकि अर्थ का मास ज्यादा होगा मून के मास से। अगर मैं जुपिटर की बात करूं, जुपिटर की बात करूं तो जुपिटर का मास क्या होगा, वो इनसे भी ज्यादा है, 1.9 इंटू 10 की पावर कितनी आएगी, 10 की पावर आएगी 27। ध्यान रखना ये इंपॉर्टेंट है, ये जो पावर है यही आपको कंफ्यूज करेगी वहां पर, ठीक है। तो ध्यान रखना आपको अर्थ का, जुपिटर का और मून का, तीनों के बारे में पता होना चाहिए। Which of the following is natural source of lactic acid? Lactic acid का नेचुरल सोर्स क्या है? देखो lactic acid is present in sour milk और कर्ड, खट्टे दूध और है ना दही में होता है। देखो जो दूध में जो खट्टापन होता है वो किसकी वजह से होता है, जो प्रेजेंस ऑफ लैक्टिक एसिड की प्रेजेंस की वजह से। और मैं अगर आपको कहूँ कि जो ह्यूमंस, हम लोग जो होते हैं वो थक जाते हैं, है ना, और थकने पर हमें थकान महसूस होती है ना, पैरों में घुटनों में दर्द होने लगता है, ये क्यों होता है? ये लैक्टिक एसिड्स हमारी मसल्स में एक्यूमुलेट हो जाती हैं, इसके कारण हमें ऐसा होता है। अब बहुत सारे सोर्सेज आपको पता है एसिड से रिलेटेड पूछे जाते हैं, जैसे विनेगर, विनेगर में कौन सा होता है, acetic acid, acetic acid vinegar में होता है, ये बहुत बार पूछा जाता है। इसके अलावा पूछा जाता है सिट्रिक एसिड, ऑरेंज में कौन सा होता है, सिट्रिक एसिड ऑरेंज में होता है, दो हमें पता लग गया। थर्ड, थर्ड है टार्ट्रिक, कौन सा, टार्ट्रिक, टार्ट्रिक एसिड हो गया। फोर्थ, फोर्थ कौन सा है, वो है ऑक्सेलिक एसिड। तो ये एसिड्स और उनके सोर्स एग्जाम में आते हैं, जैसे पूछा गया है ये आपको याद होना चाहिए, बहुत बार मैंने आपको करवाया भी है। What is the atomic number of helium? बहुत इजी क्वेश्चन, बहुत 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 इजी क्वेश्चन। देखिए hydrogen, हीलियम यानी एटॉमिक नंबर हो गया 2। देखो पीरियोडिक टेबल में आपको ऑलमोस्ट 30 तक तो याद करना ही पड़ेगा एटॉमिक नंबर, एटॉमिक नंबर आपको 30 तक याद करना पड़ेगा। जैसे hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, इस तरह से। अब हीलियम एटॉमिक नंबर आता है 2।
अब हीलियम के बारे में और बात करें तो जो बैलून्स होते हैं उनमें कौन सी गैस होती है? हीलियम गैस होती है बैलून में, है ना, बैलून्स में हीलियम गैस होती है। स्कूबा डाइवर्स जो गोताखोर समुद्र में जाते हैं, जो सिलेंडर पीछे लगा होता है, उसमें ऑक्सीजन के साथ कौन सी गैस मिली होती है? हीलियम गैस मिली होती है। क्यों मिली होती है? देखो हीलियम गैस क्या है, है ना, वो किसी से रिएक्ट नहीं करती है, है ना, रिएक्ट नहीं करती है, ठीक है। क्यों? क्योंकि वो अपने ऑक्टेव लॉ को फॉलो करती है। ऑक्टेव लॉ क्या होता है, जिसमें आखिरी जो मोस्ट आउटर सेल है उसमें टू या एट इलेक्ट्रॉन्स हो। तो भाई ये वो वही बात है, अगर किसी के मोस्ट आउटर सेल में या तो दो या आठ इलेक्ट्रॉन्स होंगे, एट इलेक्ट्रॉन्स होंगे, इसका मतलब वो अपनी लाइफ में क्या है, सेटल्ड है, और जो जिंदगी में सेटल्ड होता है वो दूसरों को प्रॉब्लम कम क्रिएट करता है, ठीक है। नोबल गैसेज आपने सुनी होंगी, सारी नोबल गैसेज क्या है, वो क्या है, वो अपने ऑक्टेव लॉ को फॉलो करती हैं। जैसे नोबल मेटल्स भी होते हैं, नोबल मेटल्स जैसे प्लेटिनम है, सोना है, चांदी है, ये भी किसी को रिएक्ट नहीं करते हैं, है ना, जो अपने ऑक्टेव लॉ को फॉलो कर रहे हैं। अगर मैं बात करूं कि tuberculosis and TB disease are caused by, देखिए टीबी जो है वो कैसे डिजीज है, किससे होने वाला रोग है टीबी। देखो tuberculosis is disease usually caused by mycobacterium tuberculosis bacteria. तो क्या है ये बैक्टीरियल डिजीज है, बैक्टीरियल डिजीज है। अब वायरस से होने वाली डिजीज आपको देखनी है, देखो ध्यान रखना, चिकन फॉक्स पहली वायरस से होने वाली है चिकन फॉक्स। हमें कॉमन कोल्ड हो जाता है जल्दी से, सर्दी हम कहते हैं वो आपको, मैं आपको बोल रहा हूं शायद दिख नहीं रहा होगा, बहुत छोटा फोंट है। रेबीज कुत्ते के काटने से जो हो जाता है वो क्या है, वो एक वायरस डिजीज है। स्मॉल पॉक्स वो क्या है, एक वायरस डिजीज है। एड्स, एड्स क्या एक वायरल डिजीज है। डेंगू हो जाता है, डेंगू भी वायरस से होता है, बिल्कुल सही है, है ना, डेंगू फीवर। इबोला, इबोला भी एक वायरस डिजीज है। स्वाइन फ्लू हो जाता है, वो भी एक वायरस डिजीज है। बर्ड फ्लू है, वो भी एक वायरल डिजीज है। मेसल्स क्या है, एक वायरल वायरस डिजीज है। अब बात करते हैं बैक्टीरिया। कोलेरा का नाम सुना है, टाइफाइड, कोलेरा, प्लेग, ठीक है, पिटोसिस, टिटेनस, लेप्रोसी, ट्यूबरकुलोसिस, ये सब बैक्टीरिया वाला अभी हमने पढ़ा। प्रोटोजोआ बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रोटोजोआ जैसे मलेरिया जो है वो क्या है, प्रोटोजोआ डिजीज है, आप सभी को पता है बहुत बार, है ना। फंगस, एथलीट्स फीट है, है ना, रिंग वॉर्म जो होते हैं, ये सारी क्या है, ये सारे हैं आपके प्रोटोजोआ डिजीज। तो ये तो बहुत कॉमन है। अगर आप ऐसी चीजों में भी गलती करते हैं, ये चीजें आपको याद नहीं है, अब आप कहोगे कि ये याद नहीं है तो सबसे बड़ा नुकसान, जब आप किसी एक इजी क्वेश्चन को गलत करते हो ना, तो आप ये मान के चलिए कि अगर आपको टफ क्वेश्चन है, मान लीजिए एक बहुत टफ क्वेश्चन है, अगर आपको नहीं आ रहा तो चलेगा, क्योंकि वहां उस समय बहुत सारे लोग उसको गलत कर रहे होंगे। लेकिन अगर आप इजी क्वेश्चंस को गलत करते हैं तो आपका सिलेक्शन खतरे में आ जाता है। एक सिंगल इजी क्वेश्चन गलत होने का मतलब है कि मुश्किल से आप उसको रिकवर कर पाओगे। Who invented the nucleus of the cell? देखो न्यूक्लियस ऑफ द सेल को डिस्कवर किसने किया? तो वो क्या? रॉबर्ट ब्राउन ने। किसने किसने किया? रॉबर्ट ब्राउन ने। देखो इससे रिलेटेड कुछ डिस्कवरीज आपको याद होनी चाहिए, जैसे सेल से रिलेटेड, सेल की डिस्कवरी किसने की? तो cell, who discovered cell? Robert Hooke. कौन है? रॉबर्ट हुक है, ठीक है, ये आपको पता लग गया। एंटोनी ल्यूवेनहॉक, ये क्या है? इन्होंने लिविंग सेल्स को डिस्कवर किया। न्यूक्लियस, न्यूक्लियस किया था अपने रॉबर्ट ब्राउन ने किया था, ठीक है। इससे अलावा कुछ कुछ पुरकिंजे का आपने नाम सुना है, प्रोटोप्लाज्म होता है जो हमारी सेल में फ्लूइड है उसको प्रोटोप्लाज्म बोलते हैं, और उस प्रोटोप्लाज्म की खोज किसने की थी? पुरकिंजे ने की थी। इससे अलावा इसमें एक वर्ड और आता है, स्लाइडन एंड स्वान ने, स्लाइडन एंड स्वान ने सेल थ्योरी दी थी, है ना, सेल थ्योरी। एक, एक नाम और बताइए, विर्चो। ये आप मुझसे पहले अगर आप थ्योरी बता देंगे तो मैं मान जाऊंगा। विर्चो को बारे में अगर मैं बात करूं, आपने एक वर्ड सुना है सेल, है ना, ओमिनी सेल्यूला ई सेल्यूला, एक ये वर्ड है, आपने सुना होगा जरूर। इस वर्ड का मतलब होता है कि all cells arise from pre existing cells, यानी है ना पूर्ववर्ती कोशिकाओं से, प्री एग्जिस्टिंग सेल से ही नई सेल्स का निर्माण होता है। The cells arise from pre existing cells. अगर हम एक साइंटिस्ट की और बात करें, है ना, जो क्रोमोसोम्स हमारी हेरिडिटी में जो प्ले रोल प्ले करता है उसके बारे में जिसने बताया वो थे थॉमस मॉर्गन। थॉमस मॉर्गन थे। Which of the following is a fiber made by chemical reaction on a wooden pulp? देखिए अगर मैं बात करूं रियान की, तो rayon is prepared by the chemical treatment of wood pulp और sodium hydroxide solutions. The fibre is also called artificial silk. क्या बोलते हैं? आर्टिफिशियल सिल्क बोलते हैं, बिल्कुल सही है। नाइलॉन की बात करें, पॉलीमर की बात करें, ठीक है, नाइलॉन में देखो ध्यान रखना ये सब पॉलीमर यूनिट की बात करते हैं ना, पॉलीमर है। और पॉलीमर किससे मिलकर बना होता है? मोनोमर यूनिट से मिलकर बना होता है। यानी मैं अगर ये कहूं, जैसे मैं कहूं नाइलॉन, तो नाइलॉन है ना एसिड मोनोमर, एमाइनो मोनोमर, ये मिलकर बनाते हैं पॉलीमर। यानी ये कहूं कि ये एक चीज तो है मोनोमर, अगर बहुत सारे मोनोमर मिलकर कोई चीज बनाते हैं तो उसको बोलते हैं पॉलीमर। कुछ ऐसा ही है नाइलॉन। नाइलॉन क्या है? नाइलॉन एक condensation reaction between acid monomer and the amino monomer produce the polymer nylon. ये आपको पता है सिंथेटिक जो फाइबर होता है ड्यूरेबल होता है, लंबे टाइम तक चलता है, लाइट होता है।
The red colour of red soil due to इसकी प्रेजेंस के कारण होता है, तो वो है ferric oxide. Ferric oxide, option A is the right option. Its red colour is mainly due to ferric oxides occurring and the thin coating on soil particle. Soil particle में एक थिन लेयर बना लेते हैं। Will the iron oxide occur as hematite और एज हाइड्रस फेरिक ऑक्साइड? याद रखना, ध्यान रखना, फेरिक ऑक्साइड जो लाल कलर है मिट्टी का, और ये लाल जो मिट्टी होती है, रेड सोइल जो होती है ना, पता है इंडिया में सबसे ज्यादा थर्ड नंबर पे होती है, है ना। तो रेड सोइल से क्या है, थर्ड लार्जेस्ट सोइल ग्रुप है इंडिया में। और इस मिट्टी में, इस सोइल में, रेड सोइल में क्या प्रोड्यूस होता है? वीट, पोटैटो, कॉटन, टोबैको, ये सब होता है। और कौन कौन से एरिया में होता है ज्यादातर? अगर मैं बात करूं तो ये होता है पेनिनसुला जो तमिलनाडु में है वहां पर, साउथ में बुंदेलखंड में, या राजमहल ईस्ट जो काठीवाड़ी क्षेत्र है वहां पर ऐसा होता है। ये सारी चीजें तो थी आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चंस के बारे में सारी। अब मैं आपको कुछ सिलेबस के बारे में डिस्कस करता हूं कि सिलेबस क्या है। देखो, अगर मैं physics की बात करूं तो आपको पता है यूनिट एंड डायमेंशंस बहुत इजी टॉपिक है, ऑलरेडी पहले हम लोग डिस्कस करते हैं। मोशन, वर्क, पावर और एनर्जी, ग्रेविटेशनल है ना, गुरुत्वाकर्षण, वेव और साउंड वेव। वेव में इसमें थोड़ा एक्स्ट्रा है, Railway में एक्स्ट्रा है वेव में, है ना। ट्रांसफर वेव और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, इनके बारे में थोड़ा डिटेल में बात करते हैं, है ना। साउंड वेव तो मैंने ऑलरेडी पढ़ा है। हीट थर्मोडायनेमिक्स में कुछ न्यूमेरिकल्स करते हैं कि जैसे आपने देखा होगा कि कोई कोई बर्तन है, उसमें वाटर है और एक बर्फ है, बर्फ पिघल जाएगी तो उसके वॉल्यूम में क्या चेंजेस होंगे, अगर कितना हिस्सा वो बर्फ का एक बार में डूबाते हैं तो कितना परसेंट हिस्सा बर्फ में डूब जाता है, कितना अगर वो पिघलेगा तो वॉल्यूम में क्या फर्क पड़ेगा, ठीक है। ये सारे क्वेश्चंस हीट और कन्वर्जन से रिलेटेड बहुत क्वेश्चंस होते हैं। अगर आपको बताओ तो <clears throat> लेटेंट हीट और सेंसेबल हीट के क्वेश्चंस होते हैं, उनमें न्यूमेरिकल्स बहुत होते हैं, बहुत सारे न्यूमेरिकल्स। आपको मैंने वैसे ऐसे में कुछ कुछ आपको बताया, लेकिन यहाँ थोड़ा एक्स्ट्रा लेवल होगा। लाइट यहाँ पर बहुत बड़ा टॉपिक होगा, लाइट बहुत बड़ा टॉपिक होगा। लाइट को डिटेल में Railway में पढ़ेंगे। SSC में लाइट में तो एक दो क्वेश्चन आते हैं, वो भी बहुत बेसिक। अगर मैं बात करूं इलेक्ट्रिसिटी के न्यूमेरिकल्स, आपको पता है बहुत ज्यादा है, न्यूमेरिकल्स हमें करने पड़ेंगे। physics तो गेम ही न्यूमेरिकल्स का है, और Railway में एसआई में बहुत न्यूमेरिकल्स आते हैं। और अगर मैं कहता हूं अगर एक दो न्यूमेरिकल्स आ गए, <clears throat> अगर आपने उन न्यूमेरिकल्स को कर लिया ना, मैं कह रहा हूं आप एक साथ दस लाख लोगों को कवर कर लेंगे न्यूमेरिकल्स में। वैसे मानते हैं कि physics एक ऐसी सब्जेक्ट है जो नॉन science वाले स्टूडेंटों के लिए थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, बट आप मेरे सेशंस देखिए, मैंने थ्योरी में बहुत इजी वे में, मैं कहूँगा मेरी science जो है वो नॉन science वालों के लिए ही है, ठीक है। अगर हम लोग मैग्नेटिज्म की बात करते हैं, एटॉमिक और न्यूक्लियर physics, मैं आपको बताया ये सिर्फ Railway में पढ़ाया जाएगा, ये सारे इजी क्वेश्चंस हैं, ठीक है। फ्यूजन और फ्यूजन के related magnetic effect, electric current भी, ये Railway का इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एक एमसीक्यू यहाँ से बनता है, वो आपको बताऊंगा। ह्यूमन आइज डिफेक्ट्स के बारे में बात करेंगे। और आपको पता है कि जब हम लाइट में बात करते हैं, लेंस के, मिरर के, इन क्वेश्चंस की बात करते हैं, तो ये थोड़ा डीप में है क्योंकि यहाँ न्यूमेरिकल्स फंसेगा और न्यूमेरिकल हमें कवर करने सारे टॉपिक्स से। अभी तक हमने SSC में नहीं किए, लेकिन यहाँ जितने भी टॉपिक्स होंगे मैं हर टॉपिक के न्यूमेरिकल्स को आपको कवर करने वाला हूँ। साथ में अगर केमिस्ट्री की बात करें, केमिस्ट्री में बॉन्डिंग से रिलेटेड Railway में क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। पीरियोडिक टेबल इजी है, मैंने यहाँ पे पढ़ाया और बहुत बार बनता है। अगर मैं इससे अलावा बात करूं तो केमिकल रिएक्शंस पूछा जाएगा ज्यादा, इंपॉर्टेंट <clears throat> जो ड्रग्स, केमिकल डेली जो रूटीन लाइफ में है, पॉलीमर्स हैं, ठीक है, मिरर है, ग्लास है, ठीक है, एल्कोहल, हाइड्रोकार्बन है, उससे रिलेटेड है। यानी देखो <clears throat> chemistry में ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री आती है SSC में ज्यादा, और कुछ कुछ ऑर्गेनिक आती है Railway में, तो ऑर्गेनिक को भी कवर करेंगे आपके लिए, ठीक है। ये फर्टिलाइजर्स, ये कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो हम लोग इग्नोर करते हैं, लेकिन Railway इनमें से कुछ क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आता है, उनको हम लोग डिस्कस करेंगे। साथ में ही अगर मैं बात करूं बायोलॉजी की, <clears throat> biology ध्यान रखना, बायोलॉजी में क्लासिफिकेशन, चाहे वो ऑर्गेनिज्म का हो, ये मेन टॉपिक है, SSC में कोई नहीं पढ़ाता है, पढ़ाते हैं तो ये बोलते हैं कि फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन आज वही टिकट नहीं दिया था, ये फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन है बस। बट हम फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में पांचों को पढ़ेंगे, उनके <clears throat> सारे फाइलम्स को डिस्कस करने वाले हैं, क्या क्या पूछा जाता है, उनके क्या एडवांटेज हैं, डिसएडवांटेज क्या है, जैसे एल्गी का क्या होगा, फंगई का क्या है, बैक्टीरिया क्या क्या है, पूरे प्लांट के स्ट्रक्चर को पढ़ेंगे, प्लांट मॉर्फोलॉजी को डिस्कस करेंगे। प्लांट मॉर्फोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लांट टिश्यूज हो गए, फोटोसिंथेसिस हो गए, उनके हार्मोन्स हो गए, उनके डिजीज होगी, सेक्सुअल और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो गया, फ्लोरिंग प्लांट्स हो गए, ट्रांसपोर्टेशन हो गया, रेस्पिरेशन है ना, एक्सक्रीशन, ये सारी चीजें हम लोग इसमें डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि प्लांट मॉर्फोलॉजी का अच्छा टॉपिक है। और अच्छा इसलिए भी है क्योंकि अगर एक क्वेश्चन वहां टकराता है और आप लोग सही करेंगे, मेरे स्टूडेंट जो सही करेंगे, वो बहुत बड़ी बात होगी, क्योंकि सब लोग छोड़ के चलते हैं। सब ये सोचते हैं कि एक्चुअल में होता क्या है, जो नॉन science वाला नहीं होता या जहां से हम लोग कई बार क्लास नहीं लेते तो हमें लगता है कि चैप्टर सिर्फ human reproduction, digestion system, respiratory system, cell, tissue, digestion system, यही बायोलॉजी है। लेकिन इन सबसे ये सिक्सटी परसेंट बायोलॉजी है, फोर्टी परसेंट बायोलॉजी तो बहुत अलग है। जैसे क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिज्म, जेनेटिक्स छोड़ देते हैं लोग, प्लांट, पूरे प्लांट का पूरा पार्ट, मॉर्फोलॉजी लेकर उसके टिश्यूज को लेकर, ठीक है। अगर मैं बात करूं।
नर्वस सिस्टम को बहुत कम लोग डिस्कस करते हैं, ज्यादातर डिस्कशन चलता है डाइजेशन पे, रेस्पिरेटरी पे, ठीक है, तो रिप्रोडक्शन पे। तो भाई इन सबसे अलावा जेनेटिक्स है या इकोलॉजी है, इन सारी चीजों को डिस्कस करेंगे क्योंकि वो भी एक science का बड़ा पार्ट है। और अब जब हम सडनली जाते हैं ना, हमें लगता है कि देखो अब क्या होता है एग्जाम में, मान लीजिए जैसे बायोलॉजी, बायोलॉजी के मान लो सिक्स क्वेश्चन आए, है, तो हमें क्या लगता है कि ठीक है अगर दो क्वेश्चन इसमें नहीं भी आएंगे तो मैं क्यों इतना पढ़ूं, तो आप कल को बायोलॉजी नहीं पढ़ोगे, फिर दो क्वेश्चन जियोग्राफी में आएंगे तो आप कहोगे जियोग्राफी क्यों पढ़ूं, फिर दो क्वेश्चन एंशिएंट हिस्ट्री में, दो मिडवल में आएंगे, एक मॉडर्न में आएगा, फिर आप कहोगे एक वर्ल्ड हिस्ट्री से आता है मैं क्यों पढ़ूं, दो क्वेश्चन स्टैटिक्स से आता है तो क्यों पढ़ूं, दो क्वेश्चन करंट से पंद्रह टॉपिक होते हैं मैं क्यों पढ़ के जाऊं। तो ये दो दो एक एक नंबर करके ना एक ऐसा पूरा जाल बना लेता है। तो जीके जीएस एक जाल है, इसीलिए स्टूडेंट इसमें फंसा रहता है। तो उस फंसे ना रहो, इसके लिए टॉपिक वाइज चीजें कवर होंगी, कंप्लीट सिलेबस आपको टॉपिक वाइज मिलेगा। अगर आप चाहोगे कि सिर्फ सर मैं सेल डिवीजन पढ़ना चाहता हूं तो आपको वहां मेरा वीडियो होगा सेल डिवीजन का, उससे रिलेटेड एमसीक्यूज वाईटी पर मैं आपके लिए करवाता रहूंगा, लास्ट टेन ईयर्स के पेपर मैं आपके लिए करता रहूंगा। तो इस सेशन को अगर पसंद आ रहा है तो भाई वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों को बताएं और कंटिन्यू सीरीज को देखिए। जैसे ही कोई बैच लॉन्च होगा आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। Thank you everyone, bye bye, take care.